छत्तीसगढ़ के नगरीय निकाय चुनावों में कांग्रेस को बड़ी जीत मिली। राज्य के 10 जिलों के 15 निकायों में ज्यादातर पर कांग्रेस ने कब्जा कर लिया। तो इसकी धमक रायपुर के कांग्रेस दफ्तर राजीव भवन में सुनाई पड़ने लगी। चुनाव नतीजों की तस्वीर साफ होते ही उत्साहित कार्यकर्ता झंडे लहराते हुए पार्टी दफ्तर पहुंच गए, जहां पहले से ही ढोल नगाड़ों का इंतजाम नजर आया। कुछ ही देर में पटाखे फूटने लगे और मुंह मीठा करने का सिलसिला चल पड़ा। बस्तर में एक तरफा मिली जीत से कांग्रेस के नेता गदगद दिखे और बीजेपी के दिग्गजों पर निशाना साधना शुरू कर दिया।
डॉक्टर रमन सिंह जी जो राजनांदगांव विधानसभा क्षेत्र है वहां से एक पार्षद नहीं जीता पाए।
चुनाव नतीजों का असर बीजेपी दफ्तर पर साफ साफ नजर आया, जहां रोजाना की गहमा गहमी गायब हो गई और हर तरफ सन्नाटा पसरा रहा। राजस्थान के जोधपुर से एक हैरान करने वाला वीडियो सामने आया। वहां बीच सड़क पर पेशी के लिए जा रहे एक कैदी को कुछ बदमाशों ने पुलिस की मौजूदगी में गोली मार दी, जिसकी गवाही दी वहां से आए एक सीसीटीवी वीडियो ने। इसमें एक पुलिस वाला उस कैदी को पकड़कर सड़क पार करवाता नजर आया। तभी पीछे से आए दो लड़कों ने उसके बिल्कुल पास आकर उस पर फायरिंग कर दी। जैसे ही गोली लगी वो कैदी जमीन पर गिर पड़ा और जब तक कोई कुछ समझ पाता दोनों लड़के उल्टे पांव वहां से भाग खड़े हुए। वीडियो में दिखा कि ये दोनों लड़के इस वारदात के लिए काफी देर से रेकी कर रहे थे। वो दोनों सड़क पर अलग अलग जगह खड़े होकर उसका इंतजार करते दिखाई दिए, जिसके बाद उसके निकलते ही दोनों ने एक साथ उस पर हमला बोला और गोली मारकर वहां से फरार हो गए। जोधपुर पुलिस ने दावा किया कि कैदी को चार गोलियां लगी और इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया। राजस्थान के बाड़मेर से दिल दहला देने वाली तस्वीरें सामने आई। वहां एक RTI कार्यकर्ता को न केवल जमकर पीटा गया बल्कि आरोप है कि उसके साथ बदसलूकी भी की गई। बताया गया कि उसने दो दिन पहले ही अवैध शराब के कारोबारियों के खिलाफ पुलिस से शिकायत की थी और आरोप है कि उसी का बदला लेने के लिए उन लोगों ने उसे बुरी तरह पीट दिया। बताया गया कि अवैध शराब के कारोबारियों और उनके साथियों ने मिलकर पहले तो उसे अगवा किया और फिर किसी सुनसान जगह पर ले जाकर उसकी जमकर पिटाई की। उन्होंने उसे इतना मारा कि उसके हाथ पैर टूट गए। यही नहीं, आरोप यह भी है कि उन लोगों ने उसके पैर में सरिया डाला और कीलें भी ठोकी, जिससे खून बहने लगा। इससे भी जब उनका मन नहीं भरा तो उन्होंने उसके साथ बदसलूकी भी की, फिर उसे गांव के बाहर सड़क किनारे फेंक दिया। बाद में उसे गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया।
मुझे धमकी दी थी कि मान जा नहीं तो तेरे हाथ पैर तोड़ के डाल देंगे।
इस घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस एक्शन में आ गई।
इसमें हमने जो गंभीरतम धाराएं हैं उसमें अभियोग पंजीबद्ध कर लिया है ताकि जल्द से जल्द आरोपियों की पहचान कर उनको गिरफ्तार किया जा सके।
खबर है कि राज्य मानवाधिकार आयोग ने इस मामले पर सख्त रुख अपनाया और डीजीपी समेत जिला प्रशासन से जवाब तलब किया। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने दिल्ली के पास Ghaziabad में ट्रैफिक पर नियंत्रण के लिए देश के सबसे बड़े control room का उद्घाटन किया। यह control room eastern peripheral expressway से गुजरने वाली गाड़ियों पर नजर रखेगा, जिसके लिए वहां एक दो नहीं बल्कि एक सौ उनतालीस से ज्यादा कैमरे लगे।
जिनका कंट्रोल होगा देश के सबसे बड़े control room के पास। Ghaziabad में बने इस control room का केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने उद्घाटन किया। इस control room से ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे से गुजरने वाली हर गाड़ी पर नजर रखी जाएगी, जिससे ट्रैफिक नियमों का पालन करवाने में आसानी होगी, क्योंकि कैमरों की मदद से गाड़ियों की स्पीड पर लगाम लगाई जा सकती है। यही नहीं, अगर कोई नियम तोड़ता है तो उसकी गाड़ी का नंबर भी स्क्रीन पर देखा जा सकता है।
जहां पर कि 120-25 की रफ्तार से गाड़ियां चल रही हैं, वहां की सुरक्षा के लिहाज से भी ये काफ, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
सरकार इस control room के बाद स्पीड से जुड़े नए नियम बनाने के बारे में भी सोच रही है।
रोड अच्छा बनने से अभी स्पीड के बारे में भी नए नियम बनाने हमारे विचाराधीन है।
जापानी और स्पेनिश डिजाइन और तकनीक से तैयार इस control room के ट्रायल के दौरान रोजाना करीब 1500 गाड़ियों को ट्रैफिक नियम तोड़ते पकड़ा गया था। और सरकार को उम्मीद है कि आगे भी ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर ट्रैफिक नियंत्रण करने में ये मददगार होगा। इस control room के उद्घाटन के मौके पर नितिन गडकरी ने दिल्ली से लखनऊ तक सड़क बनाने का ऐलान किया और बताया कि जब ये सड़क बन जाएगी तो दिल्ली से लखनऊ तक का सफर केवल साढ़े तीन घंटे में तय हो जाएगा। दिल्ली से लखनऊ तक की सड़क कई घनी आबादी वाली जगहों से गुजरेगी। माना जा रहा है कि सरकार इन शहरों के बाहर से सड़क निकाल सकती है, जबकि कुछ जगहों पर एलिवेटेड रोड बन सकती। इस बारे में केंद्र और यूपी सरकार के बीच बातचीत चल रही है। वैसे अगले दस दिन में केंद्र सरकार कानपुर से लखनऊ तक ऐसी ही एक सड़क का शिलान्यास करने वाली है, जिससे दोनों शहरों के बीच की दूरी 40 मिनट में पूरी हो जाएगी, जबकि दिल्ली से Ghaziabad के लिए केंद्र सरकार ऐसी सड़क बना चुकी है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में समाजवादी पार्टी और आरएलडी की रैली में मंच के टूट जाने से अफरा तफरी मच गई। यह हादसा उस वक्त हुआ जब आरएलडी नेता जयंत चौधरी मंच पर पहुंचे, जिनके साथ उनके कई समर्थक भी उस मंच पर चढ़ने लगे, लेकिन इतने लोगों का भार मंच नहीं सह सका और उसका एक हिस्सा जिसमें सीढ़ी भी थी वो टूट गया। इसके बाद तो वहां अफरा तफरी का माहौल बन गया। हड़बड़ाहट में कोई उस सीढ़ी से ऊपर जाने लगा तो कोई नीचे। तस्वीरें देखकर ऐसा लगा कि किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक आदमी तो सीढ़ी के बीच में ही फंस गया। बाद में उसे दूसरे लोगों ने सहारा देकर किसी तरह अपनी तरफ खींचा। तभी मंच पर रखे बड़े बड़े लाउडस्पीकर नीचे गिरने लगे। वहां मौजूद एक पुलिस वाले ने एक लाउडस्पीकर को तो गिरने से बचा लिया, लेकिन दूसरा जमीन पर जा गिरा। इस हंगामे के बीच ही जयंत चौधरी वहां से जाने के लिए उठ खड़े हुए, जिसके बाद उनके समर्थक भी उनके पीछे पीछे चल दिए। लेकिन भारी भीड़ की वजह से जयंत चौधरी को अपनी गाड़ी तक पहुंचने में भी काफी परेशानी हुई। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने नकली नोटों के एक अंतर्राष्ट्रीय गिरोह का पर्दाफाश कर दिया। साथ ही पुलिस ने पाकिस्तान से भेजे गए आठ लाख रुपए के नकली नोटों की एक खेप भी बरामद कर ली। ये सभी नकली नोट दो दो हजार रुपए के थे। इसके अलावा गिरोह में शामिल दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया, जिनसे हुई पूछताछ में इस बात का पता चला कि यह गिरोह पाकिस्तान में छपे नकली नोटों को नेपाल और बांग्लादेश के रास्ते भारत भेजता था। यही नहीं, पूछताछ में उन्होंने यह भी कबूल किया कि वो पिछले दो साल में दो करोड़ रुपए के नकली नोट भारत में खपा चुके हैं और इस बार तो उन्होंने इस बांग, इसे बांग्लादेश और फिर पश्चिम बंगाल के मालदा के रास्ते दिल्ली तक पहुंचाया था, जिसके बाद पुलिस अब इस गिरोह के दूसरे आरोपियों को पकड़ने में जुट गई।
दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के मुताबिक पश्चिम बंगाल का मुर्शिदाबाद, किशनगंज और मालदा, ये तमाम वो इलाके हैं जहां पर दर्जनों की तादाद में नकली नोटों के तस्कर मौजूद हैं।